ये तो आप जानते होंगे, भारत अब अपनी इंडस्ट्री को बचाने के लिए उन देशों पर कड़ी नज़र बनाए हुए है जो या तो डंपिंग के चलते या ट्रेड एग्रीमेंट के चलते भारतीय बाजार की स्थिति बिगाड़ने में लगे थे, जिसमें अब चीन के बाद एक ऐसा देश है जो भारतीय मार्केट को डंपिंग ग्राउंड समझने में लगा था। दरअसल यहाँ हम बांग्लादेश की बात कर रहे हैं, जो भारतीय जूट इंडस्ट्री को बर्बाद करने में लगा था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा जूट उत्पादक देश है। वहीं वहीं दूसरे स्थान पर पड़ोसी देश बांग्लादेश का नाम आता है। बता दें कि बांग्लादेश में कम लेबर कॉस्ट के चलते वो भारतीय इंडस्ट्री को बड़ी टक्कर देता नजर आ रहा है। साथ ही साथ वो अपना जूट भारत में डंप करने में भी लगा था, जिसका जवाब भारत ने बांग्लादेश को ज़बरदस्त तरीके से दिया है। आपको बता दें कि जूट की उन्नीस लाख अड़सठ हज़ार टन की उत्पादन क्षमता के साथ भारत बांग्लादेश को कड़ा जवाब देने में लगा है। साथ ही साथ भारत ने बांग्लादेश की हदें निर्धारित करते हुए उसके इंपोर्ट पर anti-dumping duty लगाकर उसको सीमाओं में बांधने का काम कर रहा है। वैसे तो काफ़ी समय से बांग्लादेश भारत में जूट की डंपिंग करने में लगा था, लेकिन जब 2017 में सरकार को यह एहसास हुआ कि बांग्लादेश भारतीय इंडस्ट्री को बर्बाद करके रख देगा, तो भारत ने समय रहते 2017 में ही anti-dumping duty लगा दी और पाँच साल के बाद यानी कि 2022 में इसकी समय सीमा समाप्त होने के बाद भारत ने फिर से बांग्लादेश पर आने वाले पाँच वर्षों के लिए anti-dumping duty लगा दी है। आपको बता दें कि इसमें नेपाल भी शामिल है और इन दोनों ही देशों पर ड्यूटी लगाकर भारत अपनी घरेलू इंडस्ट्री को मजबूत करने में बड़ी भूमिका निभा रहा है और भारत के ऐसा करने से वो बांग्लादेश की आधी कमर पहले ही तोड़ चुका है, जिसके संकेत अब खुद बांग्लादेश की तरफ से मिलते दिखाई दे रहे हैं, जिसमें बांग्लादेश के जूट के निर्यात में साल दर साल 21.22% की कमी देखी गई है। बता दें कि भारत बांग्लादेश के जूट के लिए सबसे बड़ा बाजार है। यही वजह है कि anti-dumping duty बांग्लादेश के लिए एक बड़ी बाधा बनकर सामने आया है। आपको बता दें कि चीन बांग्लादेश की आड़ में टेक्सटाइल इंडस्ट्री को भी धड़ल्ले से चलाने में लगा है, जिसका नुकसान कुछ हद तक भारत पर आता दिखा है। यही वजह है कि भारत अब सख्ती से कड़े कदम उठाते हुए बांग्लादेश, नेपाल जैसे देशों के पेच कसने में लगा है, ताकि भारत अपनी इंडस्ट्री को और मजबूत कर सके।